अमेज़न के Local Shops प्रोग्राम के परफॉर्मेंस पैरामीटर्स पर इस वीडियो में आपका स्वागत है। परफॉर्मेंस मेट्रिक्स प्रोग्राम विशिष्ट पैरामीटर्स का एक समूह है जो सेलर्स को खरीदारों के डिलीवरी अनुभव को बेहतर बनाने और बनाए रखने में मदद करते हैं। प्रोग्राम के साथ निरंतर जुड़े रहने के लिए सेलर्स को अपने परफॉर्मेंस मेट्रिक्स को बनाए रखना आवश्यक है। मेट्रिक्स के किसी भी उल्लंघन को अनुचित प्रदर्शन के लिए फ्लैग किया जाता है और यह सेलर्स को Local Shops प्रोग्राम से हटाने का कारण भी बन सकता है। Local Shops प्रोग्राम में सबसे महत्वपूर्ण प्रदर्शन मेट्रिक्स VTR, OTDR, CR, LDR और ODR हैं। सही ट्रैकिंग रेट VTR उन ऑर्डर्स के लिए संख्या को मापता है जो खरीदार वास्तविक समय में ट्रैक करने में सक्षम थे। इसकी कैलकुलेशन एक निश्चित टाइम पीरियड में सेलर्स द्वारा वैध ट्रैकिंग आईडी के साथ शिप किए गए ऑर्डर्स को कुल ऑर्डर्स की संख्या से विभाजित करके की जाती है। Local Shops प्रोग्राम में 100% VTR बनाए रखना सेलर्स के लिए आवश्यक है। VTR बनाए रखने के लिए Local Shops ऑर्डर्स को कंफर्म करते समय हमेशा वैध कैरियर का नाम और ट्रैकिंग आईडी प्रदान करना सुनिश्चित करें। नियत समय पर डिलीवरी की दर OTDR वादा की गई डिलीवरी की तारीख के भीतर ऑर्डर डिलीवर करने की सेलर्स की क्षमता का माप है। इसकी गणना डिलीवरी तिथि पर या उससे पहले डिलीवर किए गए ऑर्डर्स की संख्या को कुल ऑर्डर्स की संख्या से विभाजित करके की जाती है। Local Shops प्रोग्राम में सेलर्स को सतानवे प्रतिशत से ज़्यादा का OTDR बनाए रखना आवश्यक है। उचित OTDR बनाए रखने के लिए सेलर सेंट्रल पर वादा की गई डिलीवरी की तारीख तक या उससे पहले अपने ऑर्डर को डिलीवर करें और तारीख पर भेजिए तारीख तक या उससे पहले अपने ऑर्डर को शिप करें। फुलफिलमेंट से पूर्व कैंसिलेशन का रेट सीआर एक मेट्रिक है जिसमें ऐसे सभी ऑर्डर कैंसिलेशन शामिल हैं जिन्हें सेलर द्वारा कैंसिल किया गया है या जिन्हें तारीख पर भेजिए तारीख तक या उससे पहले शिप नहीं करने या शिप को कंफर्म नहीं करने की वजह से अमेज़न ने ऑटोमेटिक तरीके से कैंसिल कर दिया है। वे ऑर्डर जिन्हें अमेज़न पर ग्राहक ने कैंसिल किया हो, इन कैंसिलेशंस में शामिल नहीं है। Local Shops प्रोग्राम में सेलर्स को एक प्रतिशत से कम का सीआर बनाए रखना आवश्यक है। आप कुछ महत्वपूर्ण फैक्टर्स का पालन करके ऑर्डर कैंसिलेशन से बच सकते हैं, जैसे पर्याप्त भौतिक इन्वेंट्री को बनाए रखना, मौजूद न होने पर अकाउंट को वेकेशन मोड पर डालना, सेलर सेंट्रल में आउट ऑफ स्टॉक आइटमों को समय पर अपडेट करना और सुनिश्चित करना कि आपका कैरियर रोज आपके ऑर्डर्स को पिक करे। ऑर्डर में गड़बड़ी का रेट ODR बेहतर खरीदार अनुभव देने में आपकी क्षमता को मापता है। यह एक या एक से ज़्यादा गड़बड़ियों वाले सभी ऑर्डर्स से कुल ऑर्डर्स का प्रतिशत है। Local Shops प्रोग्राम में सेलर्स को कम से कम 0.5 प्रतिशत का ODR बनाए रखना आवश्यक है। किसी भी प्रकार का नकारात्मक फीडबैक या A to Z guarantee claim आपके ODR मेट्रिक पर खराब प्रभाव डाल सकता है।
लेट डिस्पैच रेट LDR उन ऑर्डर्स को दर्शाता है जिनकी शिपिंग की पुष्टि तारीख पर भेजिए तारीख के बाद की गई हो। इसकी कैलकुलेशन तारीख पर भेजिए तारीख के बाद पुष्टि किए गए ऑर्डर्स को कुल ऑर्डर्स के साथ विभाजित करके की जाती है। Local Shops प्रोग्राम के सेलर्स के लिए एक प्रतिशत से कम का एलडीआर बनाए रखना आवश्यक है। कम एलडीआर को बनाए रखने के लिए सुनिश्चित करें कि आपके सभी Local Shops के ऑर्डर्स तारीख पर भेजिए तारीख पर या उससे पहले भेज दिए जाएं। कैरियर सहयोगी अक्सर अपनी सुविधा के अनुसार डिलीवरी कवरेज को अपडेट करते हैं। अपने कैरियर सहयोगी के साथ चर्चा किए बिना गलत कवरेज अपडेट करने से इनमें से कई मैट्रिक्स पर गलत प्रभाव पड़ सकता है। कृपया अपने कैरियर सहयोगी के साथ सलाह कर डिलीवरी कवरेज को अपडेट करें। इससे आप गलत पिन कोड से प्राप्त ऑर्डर से बच सकेंगे, जिन्हें आप दो दिनों या तेज गति से नहीं डिलीवर कर सकते हैं। आप सेलर सेंटर के परफॉर्मेंस टैब में अकाउंट हेल्थ डैशबोर्ड पर जाकर अपने अकाउंट के प्रदर्शन की जांच कर सकते हैं। इसके अलावा आप हर सप्ताह आपके रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पर भेजे गए डिफेक्ट रिपोर्ट वाले परफॉर्मेंस स्कोर कार्ड को भी देख सकते हैं। परफॉर्मेंस मेट्रिक्स सेलर्स को प्रोग्राम पर सफलता प्राप्त करने में मदद करने के लिए बनाए गए हैं। प्रोग्राम के साथ निरंतर जुड़े रहने के लिए उनका अपेक्षित परफॉर्मेंस स्तर बनाए रखना अनिवार्य है। इसी के साथ हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। हम आपकी सफलता की कामना करते हैं। धन्यवाद।